दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने ही YouTube channel trade for profit में। हमेशा की तरह चैनल जो कि टोटली डेडिकेटेड है फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ट्रेडिंग सिखाने और समझाने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी दिन से आप मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हैं जो लोग, तो अच्छे से जानते हैं कि फ्री ऑफ कॉस्ट हर चीज़ बताने की कोशिश करता हूँ और ट्रेडिंग को किस तरह से करना है, किस तरह से समझना है, सीखना है, सब फ्री ऑफ कॉस्ट बताने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बी टी सी U S D T का पेयर है, डेली चार्ट है। तो यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले एक बहुत ज़रूरी बात कि जो लोग नए हैं, चैनल को पहली बार देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि नेक्स्ट टाइम उनको हमारे द्वारा दी जा रही अपडेट्स मिलती रहे। तो यहाँ पर दोस्तों जो लोग मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, फॉलो करते हैं मुझको, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा और हमारे चैनल को आगे ले जाने में अपना सहयोग प्रदान करें। तो यहाँ पर दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, शॉर्ट सी अपडेट है, उससे पहले लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। तो दोस्तों ये हम आ गए ब्रेक के बाद वापस और यहाँ पर ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा आपका। पिछली एक अपडेट मैंने डाली थी दोस्तों, छत्तीस, छत्तीस या अड़तीस सेकंड का एक वीडियो था जिसमें मैंने आपको तीन लेवल्स दिखाए थे। एक ग्रीन कलर का लेवल था, जोन थी, एक ब्लू कलर का जोन थी और एक रेड कलर की जोन थी। प्राइस गिर रहा था उस वक्त तेज़ी से, अगर आपको याद होगा प्राइस गिर रहा था और यहाँ पर सपोर्ट ले रहा था। तो मैंने आपको बताया था कि मुझे नहीं लग रहा है कि बीटीसी का प्राइस बेयरिश जोन में जा रहा है, ठीक है, ये महज एक रिट्रेसमेंट हो सकता है। और इस जोन पर मैंने बोला था कि अगर ये जोन ब्रेक होती है तो फिर बीटीसी का ट्रेंड रिवर्स हो सकता है, अदरवाइज इस यहाँ से पुशअप करके ऊपर जाएगा, ठीक है। तो आप देखो कि इस जोन को, जो इसका डिमांड जोन का रिएक्ट कर रही थी यहाँ पर, इस जोन में अच्छे से बीटीसी ने एक सपोर्ट लिया और प्राइस ऊपर की साइड निकला है, ठीक है। अब आप इसको देखोगे अगर फोर आवर्स के चार्ट पर तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा। देखो दोस्तों, डिमांड और सप्लाई जोन का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। जितनी जल्दी डिमांड और सप्लाई जोन समझ लोगे, सीख लोगे, देखिए हॉरिजॉन्टल लेवल्स होते हैं कुछ इस तरह के, मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि मेरे वीडियो में प्राइस के अपडेट के साथ साथ बहुत कुछ सीखने और समझने को भी मिलता है आपको। तो हॉरिजॉन्टल लेवल अगर आप लगाते हो तो कुछ इस तरह का लगाते हो, ठीक है। तो ये एक ही लेवल मिलता है, एक ही पॉइंट आपको मिलता है। प्राइस के थोड़ा सा नीचे जाता है तो आपको लगता है कि मार्केट डाउन चली जाएगी, प्राइस के थोड़ा सा ऊपर जाता है तो आपको लगता है मार्केट ऊपर चली जाएगी। तो हॉरिजॉन्टल लेवल्स काम करता है, नो डाउट काम करता है, लेकिन वहाँ पर अगर एक जोन क्रिएट की जाए, ठीक है, एक जोन क्रिएट की जाए कि जैसे कि ये रेड जोन है यानी सप्लाई जोन है, ये एक ब्लू जोन है, ये इसकी एक डिमांड जोन है, प्राइस इस जोन में कहीं पर भी जा सकता है, प्राइस इस जोन में कहीं पर भी सपोर्ट ले सकता है, ठीक है। तो देखिए फोर आवर्स पर क्या हुआ था, फोर आवर्स पर प्राइस ने यहाँ पर जाकर एक डबल टॉप लगाया और प्राइस नीचे गया, तो नीचे गया तो उसी सप्लाई जोन, उसी डिमांड जोन में गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ, यहाँ पर प्राइस ने डबल बॉटम लगाया, लगाया कि नहीं लगाया, ये की लेवल था, टूटा, प्राइस ऊपर निकल गया। इस रेजिस्टेंस तक जाने की पूरी कोशिश करेगा, जो कि नौ हज़ार आठ सौ, उन्नीस हज़ार आठ सौ पच्चीस के आसपास है। सॉरी, यहाँ मैं नौ हज़ार बोल गया, उन्नीस हज़ार आठ सौ पच्चीस के पास है, ठीक है। अगर यहाँ पर आप देखोगे, अब लोग यहाँ पर देखिए बेसिकली बीटीसी की प्राइस के साथ साथ उनको ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट चाहिए होती है अल्ट कॉइन्स की। तो अल्ट कॉइन्स के बारे में भी बताऊंगा, इसी वीडियो में बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कर लें, लेते हैं एक ब्रेक। तो दोस्तों हाजिर हूँ एक बार फिर ब्रेक के बाद वापस आपके सामने। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि सिंपल सा आपको चार्ट दिख रहा है। देखिए मैं चार्ट को गंदा नहीं करता हूँ, मेरा जो ट्रेडिंग करने का तरीका है मैं चार्ट को नीट एंड क्लीन रखता हूँ। हालांकि जो जोन्स आपको दिख रही हैं इतने डार्क कलर की, मैं इतनी डार्क जोन्स भी नहीं रखता हूँ जब खुद ट्रेडिंग करता हूँ। थोड़ा सा इसको लाइट रखता हूँ कि बस समझ में आ जाए कि हाँ ये सप्लाई जोन है, ये डिमांड जोन है, और अगर ये, अ, डिमांड जोन टूटती है तो उसके बाद इसके नीचे तीसरी। तो ये मेजर, देखिए हर स्क्रिप्ट में एक मेजर सप्लाई और मेजर डिमांड जोन होती है, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ का ध्यान रखने वाला आप लोगों के लिए है। अब देखिए कितना अच्छे से आपको लग रहा होगा चार्ट, आप देखोगे जब श्रिंक करके तो देखिए इस तरह से ट्रेंड अप साइड जा रहा है। तो भाई जब प्राइस इतना ऊपर चल चुका है तो कुछ तो यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आएगी। कुछ लोगों देखिए रेजिस्टेंस एरिया के पास जब भी पहुंचता है तो जो ट्रेडर्स होते हैं, इन्वेस्टर्स होते हैं, उनके अंदर एक पैनिक भी आ जाता है कि भाई रेजिस्टेंस एरिया के पास पहुंच गया, प्राइस नीचे गिर सकता है, तो वहाँ पर वो सेल आउट करते हैं। अब यहाँ पर यानी कि बायर्स बैठे हुए थे, ठीक है, मजबूत यहाँ पर सपोर्ट है बिटकॉइन का और ये एक मजबूत सपोर्ट बन गया है। अब बिटकॉइन जो 16,500 के एरिया को क्रॉस कर गया है तो 16,500 से 15,802 तक एक मजबूत इसका सपोर्ट एरिया है, ठीक है। जब भी अगर ये नीचे के साइड ब्रेक होगा तो काफ़ी एक भारी गिरावट देखने को आपको मिलेगी, जो कि लगभग 12,000 या 11,000। अभी फिलहाल बिटकॉइन का प्राइस नो डाउट बुलिश ही है, बेयरिश नहीं है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखोगे कि दो बज के अड़तालीस मिनट हुए, उनचास मिनट, तो ये हो सकता है कि वीडियो आपको शाम तक मिले, क्योंकि वीडियो बनता है, एडिट होता है, उसके बाद अपलोड होता है, तो टाइम लगता है थोड़ा सा। तो हो सकता है कि अभी से दो तीन घंटे बाद आपको मिले। फिलहाल अभी देखोगे बिटकॉइन का प्राइस है अट्ठारह हज़ार एक सौ सत्रह। तो यहाँ पर कंडीशंस बुलिश हैं। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ही टाइम में बिटकॉइन का प्राइस यहाँ तक इस सप्लाई जोन पर आपको देखने को मिलेगा, जो कि इसका रेजिस्टेंस एरिया है। एक चीज़ और बता देता हूँ कि मेरे हिसाब से जो नेक्स्ट लेवल अब निकल कर आ रहा है कि अगर बिटकॉइन का प्राइस इस एरिया को ब्रेक करता है तो 20 प्लस तो आपको देखने को मिलेगा मिलेगा, साथ में कोई बड़ी बात नहीं कि ट्वेंटी फोर के भी देखने को मिल सकता है बहुत जल्दी, अगर ये एरिया ब्रेक होता है विद वॉल्यूम, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अभी ये भी एक इसका तगड़ा एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है बिटकॉइन का। अब यहाँ पर आप लोगों को जो भी मतलब जो आपको जानना है बेसिकली अल्ट कॉइन्स के बारे में, तो यहाँ पर मैं अल्ट कॉइन्स के बारे में बात करूँगा, क्योंकि बीटीसी के बारे में काफ़ी ज़्यादा बात हो चुकी है। अब ये पैटर्न को अगर आप देखोगे, ये पैटर्न को अगर आप देखोगे कि जिस तरीके से डबल बॉटम लगाया है बिटकॉइन ने, उसी तरीके से बाकी क्रिप्टो करेंसी ने भी डबल बॉटम लगाया है। अगर आप यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, अगर एक्सएलएम के चार्ट को लेता हूँ तो कुछ इसी तरीके की कंडीशन आपको दिखेगी कि यहाँ पर सप्लाई जोन नहीं क्रिएट है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फोर आवर्स या टू आवर्स या वन आवर में एक डबल बॉटम आपको लगता दिखेगा। मैं यहाँ पर टू आवर्स का लेता हूँ, वन आवर का। ये देखिए, ये एक डबल बॉटम यहाँ पे लगा, प्राइस ऊपर निकला है, रिट्रेस कर रहा है, फिर ये ऊपर निकलने की कोशिश करेगा। कोई बड़ी बात नहीं, आपकी इस हाई को तोड़ने की कोशिश भी कर सकता है, क्योंकि एक्सएलएम भी काफ़ी बुलिश कंडीशंस हैं इस एक्सएलएम की। लिंक की अगर बात करेंगे तो लिंक में भी देखिए वही सेम सेटअप बन रहा है वन आवर के चार्ट पर। ये देखिए इस तरीके से प्राइस ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है। तो फिलहाल यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बिटकॉइन, बिटकॉइन के साथ साथ वो क्रिप्टो करेंसी ऊपर भागेंगी जिनका यूएसडीटी के पेयर में वो है, ठीक है। यूएसडीटी के पेयर में जो भी क्रिप्टो करेंसी होगी वो बिटकॉइन के साथ ही ऊपर ऊपर चलेगी। तो यहाँ पर आप देखोगे बीटीसी का चार्ट भी कुछ उसी तरह का आपको दिखेगा। अब यहाँ पर बीटीसी में सप्लाई और डिमांड जोन लगी हुई है, इसलिए आपको अच्छे समझ में आ रहा है, बाकी चार्ट्स पर नहीं लगी है। आप अपने चार्ट्स पर लगा कर देख सकते हो वहाँ पर जाकर। तो यहाँ पर आपको समझ में आया होगा कि, कि कितनी सिंपल और सरल अपडेट यहाँ पर करने की कोशिश की है मैंने। कि देखिए डबल टॉप यहाँ पर बिल्कुल क्लियर कट दिख रहा था वन डे के चार्ट, वन आवर के चार्ट पे। प्राइस सप्लाई जोन में आया, यहाँ पर कंसोलिडेट हुआ, एक अच्छा सपोर्ट मिला, बायर्स यहाँ पर एक्टिव हुए, प्राइस को ऊपर ले गए। तो बेसिक छोटी सी अपडेट थी ये बीटीसी और बाकी अल्ट कॉइन्स के बारे में, और उम्मीद करूँगा कि आपको अच्छे समझ में आया होगा। और उसके बाद एक्सआरपी को भी यहाँ पर देख लेते हैं चलते चलते। तो एक्सआरपी में भी दोस्तों उसी तरीके की कुछ सिम्टम आपको दिख रहा है कि प्राइस इस पॉइंट से नीचे गिरा और इस तरीके से ऊपर चलने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक इस एरिया तक जाने की कोशिश कर सकता है फिलहाल, अगर इसको तोड़ता है तो ऊपर निकलेगा, अदरवाइज़ यहीं कहीं पे अगर ये एक इस हाई से ये हाई कम बनता है तो यहाँ से प्राइस गिरने की कोशिश करेगा। तो डिटेल से एक्सआरपी की अपडेट करूँगा एक वीडियो में, तो आप उसका इंतज़ार करिएगा देखने के। तो जब तक के लिए यहाँ पर उम्मीद करता हूँ काफ़ी एक अच्छी खासी अपडेट हो गई आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर मुझको इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट अपडेट में फिर मिलता हूँ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।